एक बड़ी कारवाई इस वक्त आप लोग देख पारेया कर दी गई है क्योंकि 31 मकानों के उपर ये पीला पंजा चल चुका और 31 मकान तहस महस कर दिये गई है चाहे जितने बीच के अंदर पेड़ा है चाहे कितनी रुकामटे आए और लोग जो है अंदर से उनको बाहर निक सकते हैं बिल्कुल गली के साइड के अंदर इखटा हो चुकी है आप लोग देख सकते हैं कि जैसे भी की बदद से यह हजारों लोग जो है यह आप लोग दो दर्जन से जादा मकान इस वक्त तोड़े जा रहे हैं और आगे की तरफ की तरफ तरफ आप तस्वीर देख पा जहां पर ग्राम पंचायत का जो है केश चल रहा था और उसके बाद जो है ग्राम पंचायत यह फैसला जो है केश जो है वो जीच चुकिया यह मार्किंग आप लोग देख सकते हैं यहां तक जो भी मकान आगे बने हुए वो सारे तोड़ दिये जाएंगे इस वक्त आप ल इसनी भी जमीन यानि की साड़े 19 फूट जो है वो यह रोड होनी चाहिए दी लेकिन लगबग 9-10-10 फूट तक लोगों ने कबजा किया हुए जिसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि एक बड़ी कारवाय इस वक्त जेसी भी कितरों से की जा रही है और हजारों लोग अंदर यह मामरा गया हुआ था चूट के अंदर से फैसल अजो है इस वरक्त आ चुका है और więcej पुलिस और मौ्जू दर बॉसबन की मौजूद की लाज़िए बॉर दिनों सीकाये की उँब्स, अंतर लगबग कितने सालों से ये मामला कोट के अंदर चल रहा था जब यहां पर इतने लोगों ने यह कहां पर दूशान नए मकान भी दिखाई दे रहे बड़ी कोठिया बनाई हुए यहां पर क्या मैंने दूस इनके में और नहीं जमीन यह खरीदी नहीं हुए थी आर्यानगर के बिलकुल कट के अंदर शाहापूर रोड है वहां पर ये बड़ी कारवाई की जा रही है उन्चास फूट का ये रोड था जिसके उपर अवैद कबजे किये हुए थे और अवैद कबजे हटाएं नहीं जा रहे थे जिसकी वज़े से अपनों घरों के अंदर देख पार हैं लोग घरों के अंदर से जो इस वक्त देखते हैं आप लोग खुश है ये कारवाई होने से आज खुश है हम बहुत है क्योंकि ये पूरा घर जो है आप लोग इस वक्त देख पा रहे हैं अभी पूरा का पूरा जो है ये तोर दिया गए गेट जो है एंट्रेंस घर की वो तोर दी गई है बिल्कुल खंबे के साथ लग मामला चल रहा था और कोट के अंदर ये मामला जीतने के बाद ग्राम पंचायत ये मामला जीच चुकी है इसके बाद यह कनेक्शन है वो भी कहीं ना कहीं ठोड़े बहुत हट सकते हैं क्योंकि बिल्कुल मीटर जो है बाहर की साइड लगा हुए और पूरा पूरा गाउं पहली बार ऐसा देखने को मिला है ताश के पत्तों की तरह ये मकान यहां पर बिखरते हुए नजर आ रहे हैं और अभी जो है कुछ ही मकानों की उपर कारवाई हुई है लेकिन हर बार स्ते दे करके छोड़ दिया जाता है लेकिन इस बार इसने भी लोग घर के अंदर निकाला जा रहे है बार की तरफ और महिलाये जो घर के अंदर मौजूद है उन्हें निकाला जा रहे है और यह दरवाजा आप लोग देख सकते हैं तरवाजा जो है इसका खुद ही तोड़ दिया गया है और अलमारी भी जो है कई सारी वो तोड़ दी गही है और बड़ी कारवाई जो है इस वक्त की जाएगी ये घर आप लोग देख पार है ये बिल्कुल जहां पर आप लोगों को ये घर की दिवार ये दिखाई दे रही है यहां तक जो है अवैद कब्जा नहीं है लेकिन ये जो कमरा आप लोग देख पार है बिल्कुल इसकी सीध के अंदर लेकर के यहां तक जो है लगबग 9-10 फूट जो है कब्जा वो लोगों ने किया हुआ है ग्रामीन वासियों ने किया हुआ था जिन जिन के घर और यह देके पूरा घर ये देके पूरा घर जो है इस वक्त तोड़ दिया गया है और तोड़ा जा रहा है यह देके जैसे भी की मदद से पूरा का पूरा घर का निर्मान इस वक्त तोड़ दिया गया है यह बड़ी कारवाई इस वक्त की जा रही है हाला कि किसी को भी ऐसा नहीं लग रहा था कि इतनी बड़ी कारवाई की जा सकती है लेकिन आप लोगों के आखों के सामने है यह बड़ी कारवाई जो है इस वक्त वो की जा रही है और पूरा का पूरा घर जो है वो तोड़ करके तहस महस कर दिया गया है यह लगपक जो आप रोड नाप रहते हैं कितने फूट का रोड है जिसमें 20 पूट का मुश्किल से फोड़ रखे है तो यह जो इस वक्त मकान तोड़े रिवाइन्यू डिपार्टमेंट की तरव से यह बड़ी कारवाई इस वक्त की जा रही है सर बताएंगे कि यह मामला जो है कोट के अंदर कब पहुंचा था इसके लिए आप अमरे प्रंचायत अफसर आया है उनसे कंसंट करो कहां पर मिलेंगे हैं यह कही है तो बिल्कुल आपको बतायते हैं पंचायत अफसर जो है इस वक्त यहां मोके के उपर पहुंच चुके जो पूरी बात की जानकारी देंगे और तस्वीरों के अंदर आप लोग देख पार है इस पूरे मामले को जादा से जादा शेयर करते रही है क्योंकि एक बड़ी कारवाई इस वक्त एक्स्क्ल्यूजिव हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर जैसे भी की मदद से यह पूरी सड़क यह का रास्ता बचाने के लिए यह आप लोग देख सकते हैं कि जितनी भी कारवाई हैं जितने भी लोग हैं वो सब यहां पर सारी खट्टे हो चुके हैं और साथी साथ जितनी भी घर है यह सारे तहस महस कर दिया गए हैं तस्वीरों के अंदर आपको दिखा रहे हैं कि कितने सारे घर जो है इस वक्त तहस महस हो चुके हैं और यह बड़ा फैसला जो है ग्राम पंचायत जी चुकी है जिसके बाद लिया गया क्योंकि काफी समय से परिशानी हो रही थी उननचास फूट रोड था जिसके बाद यह कारवाई आप लोग देख पा रहे हैं कि 9 से 10 फीट तक कबज़ा किया हुआ था लोगों ने लेकिन यह जो आप लोग इस वक्त देख पा रहे हैं य। घर जो है वो तोड़ दिये गए हैं मेजरमेंट करके तोड़े गए हैं और इदने भी यह मेजरमेंट करके तोड़े गए हैं इसके बाद लगबग एक हफ़ते का समय दिया गया है ताकि जो बाहरी हिस्सा था घरों का वो बकाइदा यहां पर तोड़ दिया गया है लेकिन जो अंदरूनी हिस्सा था जो सड़क की लोड के अंदर आता है जो सड़क की जो भी लोड है उननचास फूट की उसके अंतरगत आता है उसे जो है अभी नोटिस दे करके छोड़ा जा चु गई है खैर देखने वाली बात यह कि क्या लोग अकुछ